Hello friends, welcome to Radiant Competition Classes. और मैं आज आप लोगों को एक ऐसे सिस्टम के बारे में बताने वाला हूं जो बीपीएससी के लिए अनिवार्य है। इसके लिए हम लोग सबसे पहले देखेंगे जो हमारा टॉपर्स है वो उनका मार्कशीट। जैसे देखिएगा कि 66वीं बीपीएससी का जो टॉपर रहे हैं वो सुधीर कुमार जी हैं और इनका नंबर आप एक बार देख सकते हैं। जैसे देखिएगा कि जनरल हिंदी 58, जनरल स्टडीज 1 एक सौ बेरासी, जनरल स्टडीज 2 एक सौ इकतीस, मैथमेटिक्स 290, रिटन मार्क्स में देखिएगा 603 और इंटरव्यू में इन्होंने कम नंबर लाया है यानी कि 77 लाया। तो इस प्रकार जो है 680 नंबर इनका फाइनली है, जबकि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि 537 फाइनल कट ऑफ है। लेकिन एक मार्कशीट मैं आप लोगों को और दिखाता हूं। और सबसे पहले यहाँ गौर कीजिए कि जो इनका मैथमेटिक्स ऑप्शनल है, ऑप्शनल में 300 में 290 नंबर इन्होंने प्राप्त किया है। बहुत अच्छी बात है, लेकिन कुछ विडंबना है उसके बारे में आप यहाँ पे देखिए। एक मार्कशीट मैं यहाँ नाम नहीं दिखाना चाह रहा हूँ। यहाँ पे देखिएगा इनका सिलेक्शन एक नंबर से छूटा है। ये ईबीसी का फीमेल कैंडिडेट है और ईबीसी फीमेल में देखिएगा यहाँ पर ईबीसी फीमेल में 501 में सिलेक्शन हुआ है और इनका जो है पूरा पूरी 500 नंबर है, यानी एक नंबर से फाइनल सिलेक्शन रुका है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि ऑप्शनल सब्जेक्ट में नंबर की। वहां पर क्या था कि मैथमेटिक्स जिसमें कि 300 नंबर में कितना मिला, 290 नंबर दिया गया है। और जबकि यहाँ पर देखिए इन्होंने क्या रखा, एंथ्रोपोलॉजी, इसमें कितना मिला है, 300 में मात्र 133 मिला है। ये जो डिफरेंस आ रहा है इसी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा, या ये यूं कहिए कि जागरूक होने की जरूरत है। यहाँ देखिए जनरल हिंदी इन्होंने 51, जनरल स्टडीज 1 एक सौ उनसठ, जनरल स्टडीज 2 135, एंथ्रोपोलॉजी में 133 और रिटेन मार्क्स में देखिएगा 427 है और इनको इंटरव्यू में 73 मार्क्स मिला है 500 और एक नंबर के वजह से इनका फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाया है। ये भी बात आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अब सबसे बड़ी बात है कि ये जो एक एक सौ दो सौ नब्बे और इधर कितना 133, ये जो आप इतना अंतर देख रहे हैं, आखिर ये अंतर ऑप्शनल सब्जेक्ट में क्यों होता है?
इसको थोड़ा सा समझने वाली बात है, या इसमें बीपीएससी के कौन सी गलती के वजह से स्टूडेंट्स को ये खामियाजा भुगतना पड़ता है, ये चीज़ हम लोगों को समझना अत्यंत आवश्यक है। जैसे देखिएगा कि जब भी इस तरह की बातें होती है तो प्राय आप देखे होंगे एक सिस्टम है scaling system. Scaling system जो है वो जब तक scaling system नहीं आएगा तब तक ये डिफरेंस होता रहेगा। मैं समझता हूं कि यदि ये लगातार होता रहे तो निश्चित रूप से भविष्य में सिर्फ इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के बच्चे ही ऑफिसर बन पाएंगे, खास करके बीपीएससी के अंदर, अगर ये सिस्टम लागू रहा। चूंकि आप देख ही रहे हैं कि जितने भी मानविकी के सब्जेक्ट हैं, चाहे वो सोशल हो, चाहे चाहे उसमें सोशल में ज्योग्राफी हो, हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, एंथ्रोपोलॉजी हो, किसी में 210 नंबर से आगे आज तक नहीं गया है दोस्तों। ये अब तक का रिकॉर्ड है, यानी 200 प्लस लाना का मतलब ये बहुत बड़ी टेढ़ी खीर है। लेकिन यहाँ पर मैथमेटिक्स में देखिए 290 तक ये कई बार इस तरह का मामला आया है, लेकिन वही एंथ्रोपोलॉजी में मात्र 133। ऐसा नहीं है कि क्वालिटी में इतना अंतर आता होगा, लेकिन आखिर ये डिफरेंसेस क्यों है, तो इस इस डिफरेंस को हटाने के लिए scaling system अति आवश्यक है। अब सबसे पहली बात हम लोग समझते हैं कि ये scaling system होता क्या है। पहले इसको अच्छी तरह से देख लीजिए, उसके बाद आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा। चलिए देखते हैं scaling system. देखिए दोस्तों, ये scaling system kya hai, स्केलिंग प्रणाली क्या है, क्यों इसे लागू करने की आवश्यकता महसूस की जा रही है वर्तमान समय में। जैसे देखिएगा, भिन्न भिन्न परीक्षकों के लिए प्राप्तांकों का अभिप्राय भिन्न भिन्न हो सकता है। कुछ परीक्षकों में अधिक अंक प्रदान करने की प्रवृत्ति होती है, कुछ परीक्षकों में कम अंक प्रदान करने की प्रवृत्ति होती है तथा कुछ परीक्षकों में औसत स्तर के अंक प्रदान करने की प्रवृत्ति होती है। कहने का मतलब है कोई ज्यादा अंक देते हैं, कोई कम अंक देते हैं, कुछ औसत अंक देते हैं। इस प्रकार की परिस्थिति में दो परीक्षकों के द्वारा समान अंक प्रदान करने पर भी उनका अर्थ भिन्न भिन्न हो सकता है। उदाहरण के लिए कोई परीक्षक 20 से 90 के बीच में अंक प्रदान करता है, दूसरा परीक्षक 10 से 70 के बीच में अंक प्रदान करता है, तीसरा परीक्षक 40 से 80 के बीच अंक प्रदान करता है। तब इन तीनों परीक्षकों के द्वारा प्रदान किया गए किए गए 55 प्राप्तांक का अर्थ पृथक पृथक होगा। 55 का प्राप्तांक पहले परीक्षक की दृष्टि में औसत छात्र की अभिव्यक्ति होगा, दूसरे परीक्षक की दृष्टि में श्रेष्ठ छात्र की अभिव्यक्ति होगा तथा तीसरे परीक्षक की दृष्टि में कमजोर छात्र की अभिव्यक्ति होगा। स्पष्ट है कि भिन्न भिन्न परीक्षकों के लिए अंक प्रदान करने का मापदंड भिन्न भिन्न हो सकता है। ऐसी परिस्थिति में विभिन्न परीक्षकों के द्वारा प्रदान किए गए प्राप्तांकों के आधार पर छात्रों की तुलना करना तार्किक दृष्टि से उचित नहीं होगा।
आंतरिक परीक्षा के दौरान अध्यापक के द्वारा छात्रों को प्रदान किए गए अंकों की तुलना करते समय इस प्रकार की कठिनाई और भी अधिक जटिल हो जाती है, क्योंकि आंतरिक मूल्यांकन में प्राप्तांकों का प्रसार न्यूनतम सीमा व उच्चतम सीमा में मध्यमान तथा मानक विचलन में विभिन्न अध्यापकों के लिए पर्याप्त अंतर पाया जाता है। ग्रेड प्रणाली के अपनाने से भी यह समस्या समाप्त नहीं हो जाती है। उदाहरण के लिए यदि कोई परीक्षक पाँच बिंदु ग्रेड प्रणाली में कुछ छात्रों को ए, कुछ को बी, कुछ को सी तथा अत्यंत कम छात्रों को डी व एफ देता है तो उसके लिए औसत ग्रेड बी है, न कि सी औसत ग्रेड है। इस प्रकार से यदि कोई परीक्षक ग्रेड ए तथा ग्रेड बी को बहुत कम छात्रों को देता है तथा सी, डी व एफ ग्रेडों को काफी अधिक संख्या में छात्रों को देता है तो इसके लिए औसत ग्रेड सी के स्थान पर डी होगा। स्पष्ट है कि विभिन्न ग्रेड का अभिप्राय उनकी सैद्धांतिक परिभाषा पर पूर्ण रूप से निर्भर न होकर काफी सीमा तक परीक्षक के द्वारा अपनाए गए मानदंड पर भी आधारित होता है। अतः भिन्न भिन्न परीक्षकों के द्वारा प्रदान किए जाने वाले ग्रेड की तुलना भी सरल नहीं है। छात्रों के प्राप्तांकों तथा ग्रेड को तुल, तुलनीय यानी कंपेरेबल बनाने के लिए आवश्यक है कि विभिन्न परीक्षकों के द्वारा प्रदान किए गए प्राप्तांकों अथवा ग्रेड में आवश्यक सुधार किए जाए। दूसरे शब्दों में कहा जा सकता है कि परीक्षकों को आत्मनिष्ठता के कारण प्राप्तांकों तथा ग्रेडों में आई विसंगतियों को दूर करना चाहिए। देखिए, अब इसको अच्छी तरह से आप समझ लीजिए जो हाईलाइट किया हुआ है। परीक्षकों के द्वारा अपनाए गए मापदंड की विभिन्नता के कारण आई विसंगतियों को दूर करके प्राप्तांक को अथवा ग्रेड को एक ही मापदंड पर ले आने की प्रक्रिया को स्केलिंग या परिमापन अथवा संशोधन यानी कैलिब्रेशन कहते हैं। अतः विभिन्न परीक्षकों के द्वारा प्रदान अंकों को एक ही मापदंड पर परिवर्तित करना ही स्केलिंग है, परिमापन है। यानी कि देखिएगा कि जो अलग-अलग परीक्षक के द्वारा मापी जाती है तो उसमें विसंगति को दूर करने के लिए scaling system लाना अति आवश्यक है। यूपीएससी में ऑलरेडी लागू है, जबकि ये बीपीएससी में लागू होना अति आवश्यक है। अगर ऐसा नहीं हुआ तो निश्चित रूप से आने वाले समय में कभी भी ये मानविकी के जो सब्जेक्ट है, चाहे सोशल को हो या फिर उधर जो भी सोशल का सब्जेक्ट हो, जैसे हिस्ट्री, सिविक, ज्योग्राफी, पॉलिटी या एंथ्रोपोलॉजी, इसमें बेहतरीन मार्क्स की कल्पना कभी नहीं की जा सकती है। कभी-कभी विभिन्न विषयों की प्रकृति के कारण छात्रों के द्वारा विभिन्न विषयों में प्राप्त अंक अंक अथवा ग्रेड के माप मानदंड भी भिन्न भिन्न हो जाते हैं। जैसे संस्कृत विषय में अधिकतर छात्र अधिक अंक प्राप्त करते हैं, जबकि अंग्रेजी विषय में कम अंक प्राप्त करते हैं। इस प्रकार की परिस्थितियों में विभिन्न विषयों के प्राप्तांकों को एक ही मानदंड पर परिवर्तित करना ही परिमापन कहलाता है। प्राप्तांकों को परिमापन करने की अनेक विधियाँ हैं। इसमें दो सर्वाधिक प्रचलित विधि रेखीय परिमापन यानी लीनियर स्केलिंग तथा नॉर्मलाइज्ड स्केलिंग है। रेखीय परिमापन में किसी परीक्षक के द्वारा प्रदान किए गए अंकों को रेखीय समीकरण के द्वारा परिवर्तित करते हैं।
इस प्रकार के परिवर्तन से प्राप्तांकों के वितरण की प्रकृति नहीं बदलती है। रेखीय स्केलिंग दो प्रकार पर हो सकती है, प्राप्तांकों का विस्तार और को समान करने के तथा प्राप्तांकों के मध्यमान और मानक विचलन को समान करने के लिए। प्राप्तांकों के विस्तार को समान करते समय रेखीय समीकरण की सहायता से विभिन्न परीक्षकों के द्वारा प्रदान किए गए अंकों के न्यूनतम व अधिकतम प्राप्तांक कुछ भी हो सकते हैं, परंतु साधारणतः विभिन्न प्रदान किए गए न्यूनतम प्राप्तांक निर्धारित कर लेते हैं। इसी प्रकार से विभिन्न परीक्षकों के द्वारा प्रदान किए गए अधिकतम प्राप्तांकों के औसत को परिवर्तित प्राप्तांकों के लिए अपेक्षित अधिकतम प्राप्तांक के रूप में स्वीकार कर लेते हैं। विभिन्न परीक्षकों के द्वारा प्रदान किए गए अंकों के मध्यमान तथा मानक विचलन को एक समान करने के लिए भी रेखीय समीकरण का प्रयोग किया जाता है। इसके लिए सबसे पहले परिवर्तित प्राप्तांकों के लिए अपेक्षित मध्यमान तथा मानक विचलन का निर्धारण इच्छानुसार कुछ भी किया जा सकता है, परंतु साधारणतः विभिन्न परीक्षकों के द्वारा प्रदान किए गए अंकों के मध्यमानों तथा मानक विचलनों के औसत को परिवर्तित प्राप्तांक के अपेक्षित मध्यमान तथा मानक विचलन के रूप में स्वीकार कर लेते हैं। रेखीय परिमापन के द्वारा प्राप्तांकों में संशोधन करने पर प्राप्तांकों के वितरण की विषमता तथा वक्रता मूल प्राप्तांकों के वितरण के समान ही रहती है। जब प्राप्तांकों को इस प्रकार से परिवर्तित किया जाता है कि परिवर्तित प्राप्तांकों का वितरण सामान्य प्रायिकता वितरण के अनुरूप भी हो जाता है, तब इस प्रकार की स्केलिंग को सामान्यीकृत स्केलिंग के नाम से ही पुकारते हैं। सामान्यीकृत स्केलिंग में किसी परीक्षक के द्वारा प्राप्त अंकों को किसी निश्चित मध्यमान तथा मानक विचलन पर परिवर्तित करने के साथ साथ प्राप्तांकों का वितरण सामान्य प्रायिकता वक्र के आकार को भी ग्रहण कर लेता है। वस्तुतः प्राप्तांकों के दो वितरकों का प्रसार अथवा मध्यमान व मानक विचलन एक समान होते हुए भी उनमें पर्याप्त भिन्नता हो सकती है, जैसे तीस, बत्तीस, पैंतीस, इकतालीस, बासठ, तीस, इकतालीस, पचास, पचपन, अंठावन व बासठ तथा अट्ठाईस, बत्तीस, पचपन व पचहत्तर के लिए मध्यमान तथा मानक विचलन एक समान विचलन के समान होने पर भी प्राप्तांकों के वितरण की तुलना तब तक तर्कसंगत नहीं हो सकती जब तक दोनों वितरण की आकृति भी समान न हो। अतः कुछ परिस्थितियों में रेखीय स्केलिंग पर्याप्त नहीं होती है। जब विभिन्न परीक्षकों के द्वारा प्रदान किए गए अंकों के वितरण की आकृति भिन्न भिन्न होती है, तब सामान्यीकृत स्केलिंग का प्रयोग करना होता है। शिक्षा शास्त्र, मनोविज्ञान शास्त्र आदि व्यवहारिक विज्ञानों में प्रयुक्त अधिकांश चरों का वितरण सामान्य होता है, इसलिए इसमें स्केलिंग के द्वारा प्राप्त अंकों इस प्रकार परिवर्तित किया जा सकता है कि मध्यमान व मानक विचलन एक समान हो जाए तथा वितरण सामान्य प्रायिकता वक्र का आकार ले ले। यानी कि देखिएगा, ये अति आवश्यक है। अगर इस तरह से डिफरेंस को, जिस तरह से अभी जितना भी एग्जाम होता है नॉर्मलाइजेशन होता है, ये अति आवश्यक है। अगर ये नहीं हो, यानी उच्चतम और निम्नतम का तुलना नहीं किया जाए और सामान्यीकरण नहीं किया जाए, तो निश्चित रूप से जो अच्छे स्टूडेंट हैं उनका सिलेक्शन होता रहेगा, जो मध्यम है उनका सिलेक्शन होना पॉसिबल नहीं होगा। इसलिए बीपीएससी को चाहिए कि वो scaling system लाए और सभी फैकल्टीज के स्टूडेंट को समान अवसर प्रदान करे। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।